आ लो इसके ना जी निकल जाते हैं कभी कभी वो प्रेगनेंसी में बहुत कुछ चलता रहता है ना जी अंदर। और गैस के गोले टाइप बन जाते हैं भाई साहब।
ध्यान से कहीं फिर से ना निकल जाए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टोटल एंटरटेनमेंट हिंदी चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुड न्यूज़ वर्सेस दबंग 3 के बारे में। और दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दोनों मूवी में से कौन सी मूवी सबसे ज़्यादा आगे रहेगी और कौन कितना बजट की है और कौन सबसे अधिक कलेक्शन करेगी और किसको जनता अधिक पसंद करने वाली है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। और सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर जरूर दबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लें अक्षय कुमार सर के बारे में। अक्षय कुमार सर की ये चौथी मूवी आ रही है, 2019 की चौथी मूवी है ये। और अब तक उन्होंने जो मूवी बनाई है अब तक सबसे ब्लॉकबस्टर साबित हुई है और लोगों ने काफ़ी सराहा है उनकी मूवी को, काफ़ी देखा है और काफ़ी अच्छी लगी है लोगों को, क्योंकि उनके कंटेंट में दम होते हैं, उनकी कहानी में ज़बरदस्त दम होते हैं। और जैसा कि सलमान खान की मूवी में बिल्कुल बकवास। हालांकि जब से दबंग आई है तब से सलमान खान के करियर में कुछ न कुछ चांद लग चुका है ताकि वो इनकी मूवी चल जा रही है। उनकी मूवी, सलमान की मूवी जो चलती है दोस्तों, वो इस पे चलती है कि सिर्फ उनके पर्सनालिटी पे चलती है और कंटेंट में दम बिल्कुल नहीं रहता है, बिल्कुल बकवास करते हैं। और सिक्स, सिक्स पैक ऐप जो दिखाया जाता है उसमें वो भी उनका खुद का नहीं है, वो उनको कोरियोग्राफी के जरिए बनाया जाता है, वो सब के सब फालतू हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कुछ यूट्यूबर ऐसे हैं जो कि सलमान खान की बड़ी तेज़ी से बड़ाई कर रहे हैं, जो कि ये बंदा बड़ाई के काबिल तो है नहीं, क्योंकि ना ही तो इसकी कोई देशभक्ति ऐसी मूवी अच्छी आती है और ना ही ये देश प्रेमी बंदा है।
आज से लेके 20 दिसंबर तक और उसके बाद भी स्वागत तो करो हमारा।
ये बिल्कुल चूतिया बनाते रहता है लोगों को, सिर्फ इसकी पर्सनालिटी पे मूवी चलती है, जो कि पर्सनालिटी पे कितना चल जाएगी, सब बकवास है। और इतना कलेक्शन होता भी नहीं है, सिर्फ इसके मूवी में ब्लैक मनी जो है उसमें वाइट की जाती है, इसलिए दिखा दिया जाता है कि इतने करोड़ की कमाई की है, इतने कलेक्शन किया है, ऐसा कुछ नहीं है। अक्षय कुमार सर की मूवी को देख लीजिए, बिल्कुल इसमें आपको कंटेंट में दम नजर आएंगे और ये मूवी चलती भी ज़बरदस्त है। इनकी जितनी भी मूवी आ चुकी है अब से, जैसे कि मैं आपको बता दूं, केसरी मूवी एक देशभक्ति मूवी थी, जो ऐसे ज़माने की मूवी थी जिसे दबाया गया था, जिस कहानी को दबाया गया था, लोगों को बताया तक नहीं गया था, वो कहानी वो लेकर आए थे। जैसे एयरलिफ्ट थी, वो भी ऐसा ही एक देशभक्ति मूवी थी। तो दोस्तों, और इसके बाद जो मूवी आई थी उनकी, एक आई थी मिशन मंगल, वो भी एक ज़बरदस्त मूवी थी, वो भी 200 करोड़ से अधिक कमाई की है। और इसके बाद आई थी हाउसफुल 4, ये कॉमेडी मूवी थी, हालांकि पुनर्जन्म के ऊपर बनाई गई थी, लेकिन ये भी एक ज़बरदस्त कमाई की है। और इस बीच में सलमान खान की मात्र एक मूवी आई थी मिशन मंगल से पहले आई थी भारत, भारत वो भी जो कि कंटेंट में बिल्कुल दम नहीं था, सब बकवास था, उसमें किसी ने कुछ पसंद नहीं किया, बस छोटा सा ईद के मौके पर लोग देखने से घूमने फिरने आ गए थे। बाकी ये मूवी पिट चुकी थी। ब्लैक मनी इसमें सिर्फ वाइट हुई है। और दोस्तों इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था जो कि बताने लायक हो। इनकी मूवी में ज़्यादा से ज़्यादा वो कोरियोग्राफी का इस्तेमाल किया जाता है, ये स्टंट खुद नहीं करते हैं। लेकिन अक्षय कुमार सर की मूवी ऐसा कुछ नहीं है, वो साल में 4 से 5 पिक्चर बनाते हैं और वो ज़बरदस्त होती है, उनकी बिल्कुल वाइट होती है और सब कुछ एकदम रियल होता है। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब फिलहाल ये 20 दिसंबर को रिलीज हो रही है दबंग 3 और 27 को रिलीज हो रही है गुड न्यूज़, बट जब गुड न्यूज़ आ जाएगी तो दबंग 3 बिल्कुल से पिट जाएगी, बिल्कुल नहीं चलेगी, बिल्कुल डाउन हो जाएगी उसकी मार्केट, क्योंकि 3000 से 3500 स्क्रीन मिल रहा है इंडिया में। तो दोस्तों आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे हमें कमेंट करके जरूर बताइए, आपको कौन सा हीरो अच्छा लगता है हमें कमेंट करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।